नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पे Gold MCX का चार्ट है जिसमें पाँच मिनट का टाइम फ्रेम ये चार्ट में लगाया हुआ है और इसको देखते हुए जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र में आ रहे हैं उनको लेकर हम समझने की कोशिश करेंगे कि हमारा Gold MCX में आगे का क्या व्यू होना चाहिए, जिसकी एक्सपायरी चार दिसंबर को है। देखिए दोस्तों, पिछले कई दिनों से हमने गोल्ड में एक ट्रेंड इस तरीके का देखा कि गोल्ड को एक सपोर्ट मिला हुआ है और मार्केट जो है वो ऊपर के प्राइसेस पे सस्टेन करने की कोशिश कर रहा था। पर अभी हाल ही में पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से हमने कुछ ऐसा देखा है कि उस ट्रेंड को कहीं ना कहीं एक रुकावट मिली है, या फिर ये कहेंगे कि थोड़ा सा एक दबाव वो फील कर रहा है, एक सेलिंग प्रेशर उसमें हमें देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से जो प्राइसेस हैं वो नीचे आए हैं। अब आप किस तरीके का एक व्यू लेके चल रहे हैं बाइंग का, सेलिंग का? देखिए, अगर आप बाइंग का व्यू लेके चल रहे हैं तो मुझे लगता नहीं कि आपको कुछ बहुत मेजर प्रॉफिट आप यहाँ पर कर रहे होंगे। एक चीज़ ज़रूर है कि गोल्ड अपने एक मेजर सपोर्ट लेवल से टर्न करने की कोशिश कर रहा है, जो अभी तक हमें चार्ट पे नज़र आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, क्या कारण है, उसके कोई मैं बहुत मतलब फंडामेंटल रीज़न नहीं दूंगा, उसके टेक्निकल रीज़न ही है। देखिए, अभी हम उन लेवल्स को सबको डिस्कस करेंगे कि जिस प्राइस के ऊपर तेज़ हो सकता है, जिस प्राइस के नीचे मंदा हो सकता है और हमें इसमें किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए। तो आइए शुरुआत करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से Gold MCX का चार्ट। यहाँ हम देख रहे हैं कि एक गैप अप ओपनिंग हुई थी, थोड़ी सी मार्केट ने अपने आप को ऊपर ले जाने की कोशिश करी थी, काफ़ी ऊपर तक गया, फिफ्टी वन थाउजेंड के लेवल ब्रेक किए, वहाँ से एक करेक्शन होती हुई हमें नज़र आई थी। और एंड में अगर हम देखें तो fifty thousand eight hundred sixty six इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था और यहाँ पर आकर इसने अपनी क्लोजिंग कर दी। तो मतलब इन बिटवीन, और अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट लगभग जहाँ ओपन हुआ था वहीं पर मार्केट क्लोज हो गया। ये डॉटेड लाइन आप देख रहे हैं, यहीं पर आकर मार्केट क्लोज हो गया। इस तरीके का इसमें एक ट्रेंड हमें देखने को मिला। ऊपर गया मार्केट, सेलिंग हुई, नीचे आया, बाइंग हुई और वापस वहीं पर आ गया जहां पर इसकी ओपनिंग हुई थी। आइए थोड़ा सा टाइम फ्रेम हम और बढ़ा के समझने की कोशिश करते हैं क्या व्यू इसमें निकल के आ रहा है आगे के लिए। थोड़ा मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करता रहा लगातार ऊपर के लेवल पे। यहाँ से एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, मार्केट में करेक्शन देखी गई काफ़ी अच्छी। अगले दिन फिर नीचे के प्राइसेस पे आया और नीचे से थोड़ा सा इसे एक बाउंस मिला है, वो भी क्लोजिंग के टाइम पर। ठीक है, इस तरीके का एक चार्ट नज़र आ रहा है हमें। और थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। एक घंटे का टाइम फ्रेम का जो व्यू है वो थोड़ा सा हमें एक किसी ट्रेंड को थोड़ा सा ठीक से समझने में मदद करता है। यहाँ पर अगर हम देखें ऊपर गया मार्केट, यहाँ से फिर इस तरीके से और ऊपर गया, फिर यहाँ पर इसमें सपोर्ट मिलता रहा और मार्केट ने fifty one thousand two hundred something का कुछ या थ्री हंड्रेड को भी मेरे ख्याल से ब्रेक करा था, मुझे कुछ क्लियरली याद भी नहीं आ रहा। वहाँ से हमने एक करेक्शन होती हुई देखी जिसमें इसने यहाँ पर fifty thousand five hundred thirty five का एक लो लगाया और वहाँ से अगर मैं बात करूँ तो करीब साढ़े तीन सौ पॉइंट ऊपर अभी करंटली गोल्ड ट्रेड कर रहा है। पर इसमें आप एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे कि ये एक ट्रेंड लाइन आप समझ लीजिए, इस ट्रेंड लाइन को ये एज अ सपोर्ट मार्क इसके ऊपर सस्टेन करने की बार बार कोशिश कर रहा है। बहुत मेजर ये सपोर्ट लेवल है इसका। ये अगर ब्रेक होता है और मार्केट अगर इसके नीचे सस्टेन कर जाता है तो आप देखेंगे कि गोल्ड में काफ़ी अच्छी एक करेक्शन आपको देखने को मिल सकती है। ठीक है, उससे पहले हम बढ़ते हैं और थोड़ी सी आगे चार घंटे के टाइम फ्रेम पे वहाँ पर एक पूरा ओवरव्यू लेने की कोशिश करेंगे। मार्केट क्रैश हुआ था, ये सेलिंग प्रेशर जो था वो कंटिन्यू रहा था, मतलब इंट्राडे के लिए नहीं पर एक काफ़ी थोड़े से बड़े टाइम पीरियड के लिए। इस तरीके से एक फ्लैट वे में आगे की तरफ जा रहा है मार्केट। दोस्तों करेक्शन आई है, मार्केट फ्लैट डायरेक्शन में आगे की तरफ बढ़ रहा है। एक्सपेक्टेड यही है कि मार्केट में एक करेक्शन जो है वो कंटिन्यू रहेगी। अभी सिर्फ ये कोशिश है कि अपने आप को ये सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। सिर्फ और सिर्फ एक मेजर इम्पैक्ट इस पे जिस चीज़ का रह सकता है वो है गोल्ड यूएस, वो सॉरी यूएसडी आईएनआर। हमने फ्राइडे के सेशन में देखा यूएसडी आईएनआर काफ़ी नीचे तक आ गया था और अपने लोअर लेवल से उसमें करीब 35-40 पैसे की एक तेज़ी देखने को मिली हमें एंड होते होते। देखिए पाँच बजे आ, हमारा करेंसी एक्सचेंज ज़रूर बंद हो जाता है, पर उसके बाद भी इनमें फॉरेन एक्सचेंज में जो डीलिंग चलती रहती है उस वजह से प्राइस जो है उसमें एक वेरिएशन कंटिन्यू रहता है, एक फ्लक्चुएशन जारी रहती है, जिस वजह से पाँच बजे की क्लोजिंग के बाद भी यूएसडी आईएनआर को एक बढ़त मिली और वो उसके बाद भी मतलब काफ़ी, आप अगर चार्ट्स पे देखेंगे तो आपको करंट प्राइस नज़र आएगा काफ़ी ऊपर का। पाँच बजे के बाद भी उसमें एक तेज़ी बनी रही थी, जिस वजह से गोल्ड इतना नीचे होने के बावजूद मतलब काफ़ी ऊपर तक आ चुका है, मतलब साढ़े तीन सौ पॉइंट अपने लोअर प्राइसेस से साढ़े तीन सौ पॉइंट कवर कर चुका है। अगर हम बात करें कॉमेक्स की तो वहाँ पर पाँच छः पॉइंट की, पाँच छः डॉलर की एक आ, बिल्कुल लोएस्ट लेवल से जो भी रिसेंट लो इसने लगाया था वहाँ से एक तेज़ी हमें देखने को मिली है। पाँच छः डॉलर का मतलब डेढ़ सौ और मैक्सिमम दो सौ पॉइंट की हम एक तेज़ी समझ सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। साढ़े तीन सौ पॉइंट की मतलब डेढ़ सौ पॉइंट की और एक तेज़ी हमें लगभग देखने को मिल रही है MCX पे। उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि जो U S D I N R है, उसमें एक हमें तेज़ी देखने को मिली है। U S D I N R थोड़ा सा टर्निंग टर्न लेते हुए ऊपर की साइड नज़र आ रहा है, वो अगर टर्न जारी रहता है और थोड़ा सा ऊपर जाता है तो कहीं ना कहीं हम ये चीज़ देखेंगे कि Gold MCX को एक जो सपोर्ट मिला है वो कंटिन्यू रह सकता है। ये तेज़ी के इंडिकेशन नहीं है, सपोर्ट के इंडिकेशन है कि सपोर्ट जो है वो थोड़ा सा और कंटिन्यू रह सकता है, पर उसके लिए U S D I N R में और काफ़ी अच्छी तेज़ी देखनी मतलब आनी चाहिए। ठीक है, सिर्फ एक वही पॉइंट है। दूसरी चीज़ अभी और आगे हम डिस्कस करेंगे, एक बार डेली चार्ट्स पे हम नज़र डालते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक तेज़ी थी जो कंटिन्यू थी, उसके बाद हम ये देख रहे हैं एक करेक्शन और फिर एक फ्लैट वे में आगे की तरफ मार्केट बढ़ रहा है। दोस्तों यहाँ पर अगर आप कैंडल्स पे नज़र डालेंगे तो ये आपको कैंडल नज़र आ रही है थर्सडे की, इसके बाद ये फ्राइडे की। फ्राइडे की कैंडल जहाँ ओपन हुई थी वहीं पर क्लोज हो रही है। चार्ट्स में आपको कोई बहुत अच्छी तेज़ी नज़र नहीं आ रही है, सिर्फ एक चीज़ है कि मार्केट जो है वो अपने एक रिवर्सल पॉइंट पे एक सपोर्ट बना रखा है। देखिए सपोर्ट का मतलब यही होता है कि मार्केट वहाँ से वहाँ पर उसे ब्रेक करने से पहले थोड़ा एक ठहराव महसूस कर सकता है। वही ये ऑब्जर्व कर रहा है, ये एक रुकावट है जो इसे और नीचे ले जाने के लिए एक और ज़्यादा प्रेशर चाहिए होगा। वो प्रेशर इसे कब कब मिल सकता है, किन किन रीज़न से मिल सकता है, उनको लेकर अभी हम बात करने की कोशिश करते हैं। देखिए पहले मैं चलता हूँ वापस एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि कॉमेक्स में गोल्ड ने अपने उस लेवल को टच नहीं किया जो एक रिवर्सल पॉइंट था 1891 डॉलर। उसके नीचे अगर ये सस्टेन कर गया थोड़े टाइम के लिए तो हम देखेंगे कि Gold MCX पर भी एक ज़बरदस्त करेक्शन स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पर भी बार बार एक बहुत मेजर सपोर्ट लेवल बना हुआ है 1891 का। यहाँ पर है ये वाला प्राइस 50,400, वहाँ अगर वो ब्रेक हो गया तो कहीं ना कहीं ये चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि यहाँ पर भी 50,400 अगर हम कैलकुलेशन करें तो कैलकुलेशन में उतना एग्जैक्ट नहीं आएगा, क्योंकि दस डॉलर की एक मंदी अगर हम समझें तो करीब करीब तीन सौ रुपये वापस साढ़े पाँच सौ तक के लेवल हमें हम सोच सकते हैं। पर हो सकता है कि तब U S D I N R में और थोड़ी सी एक मंदी आ जाए, पर कहीं ना कहीं एक प्रेशर जो है वो बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा और मार्केट में ये चांसेस बढ़ जाएंगे कि गोल्ड जो है वो MCX पर भी एक प्रेशर फील करेगा और नीचे की तरफ गिरना शुरू हो जाएगा। दोनों जगह MCX में भी और कॉमेक्स में भी 50,400 यहाँ पर, कॉमेक्स में 1891 डॉलर।
ये दो मेजर प्राइस लेवल्स हैं जो इस, जो ब्रेक होते ही मार्केट को नीचे की तरफ खींचने लग जाएंगे। ठीक है, तो दूसरी चीज़, एक डाउट हमारे माइंड में ये क्रिएट हो रहा है कि बार बार मार्केट में यहाँ पर अगर हम देखें, ये तो एक रैली थी, मतलब एक एक शॉर्ट टर्म अप ट्रेंड था, ये बिल्कुल इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकते। बाकी ये जिस तरीके के ये हमें बाउंसेस मिल रहे हैं, यहाँ पर ये बाउंस मिल रहा है, फिर यहाँ ये बाउंस मिल रहा है, इस चीज़ को आप ये भी नहीं सोच समझ सकते कि ये बाइंग है। देखिए, आप किसी बायर से पूछिए कि उसने ट्रेड ले रखा है, उसे क्या यहाँ पर बाइंग लग रही होगी, मतलब या फिर वो एक बहुत अच्छे प्रॉफिट में होगा। आप सेलर से ज़रूर पूछ सकते हैं कि ये एक जो एरिया है ना, जो सेलिंग है वो एक दो दिन से ज़्यादा इस मार्केट में कोई नहीं रखता है, सेलिंग या बाइंग। मतलब most of the traders, ninety percent, ninety five percent traders एक दो दिन मैक्सिमम, इससे ज़्यादा किसी की होल्डिंग होना ही बहुत बड़ी बात है। मतलब या तो वो बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल होगा या समझता होगा मार्केट को, वही इसमें इतना होल्ड करेगा। अदरवाइज़ मतलब ऐसा नहीं है कि जो प्रोफेशनल है वो एकदम नहीं निकलते, पर जो लंबा होल्ड कर सकते हैं या तो वो, वो बिल्कुल फ्रेश होगा, जो, जो, जो जानता नहीं होगा, जो जानता होगा मार्केट को समझता होगा थोड़ा सा, वो उस ट्रेंड को पकड़ने की कोशिश करता है कि ट्रेंड अभी नीचे का है, मुझे होल्ड करना चाहिए, कोई इशू नहीं है। ठीक है, तो एक दो दिन में अगर हम देखें तो जिसने भी बाइंग कर रखी होगी उसे एक लॉस ही हो रहा होगा इस टाइम। अभी तक मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर बना हुआ है, नीचे की तरफ मार्केट का एक थोड़ा सा रुख है, एक झुकाव है। आप अगर इसे एक अप ट्रेंड में समझेंगे, सपोर्ट मिला है, नो डाउट सपोर्ट ज़रूर मिला है, उसे हम डिनाई नहीं किया जा सकता, पर आप इसे बाइंग समझें वो चीज़ गलत है। मार्केट टर्न कब लेगा, मार्केट टर्न लेगा, उसके लिए जो लेवल्स हैं उन उस पर अभी हम बात करते हैं। देखिए, सबसे पहला 51,020, ये एक प्राइस है जिसका ब्रेक होना थोड़ा सा ये एक डाउट क्रिएट कर देगा कि क्या ये सपोर्ट अब एक अप ट्रेंड में के तरफ ले आ सकता है इसे। देखिए, मैं बाइंग में क्यों और ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हूँ अभी, मैं क्यों सेलिंग की तरफ ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, उसका सबसे बड़ा रीज़न है गोल्ड कॉमेक्स। वहाँ पर किसी भी तरीके की रिकवरी के साइन नज़र नहीं आ रहे हैं। MCX पे सिर्फ एक ही एक मेजर कंसर्न है और वो है USD INR। वहाँ पर भी अगर हल्का सा प्रेशर आने लग गया, हल्का सा प्रेशर बिल्डअप होने लग गया, तो आप ये देखेंगे कि गोल्ड कॉमेक्स वो गिरेगा, USD INR अगर सपोर्ट नहीं कर पाएगा तो अल्टीमेटली MCX पर इसका प्रेशर बनेगा और मार्केट जो है वो धड़ाम से नीचे की तरफ आ सकता है।
अप ट्रेंड में कब एक्सपेक्ट करूँ? अप ट्रेंड में तब एक्सपेक्ट कर सकता हूँ जब यूएसडी आईएनआर इसकी वेटेज होती है मार्केट में, पर उतनी नहीं होती जितनी कॉमेक्स की होती है। कॉमेक्स पर बिल्कुल भी तेज़ी के साइन मुझे नज़र नहीं आ रहे। थोड़ा सा एक अप ट्रेंड आ सकता है, पर फिर से वापस मार्केट को नीचे ही गिरना होगा। ऊपर से जिस तरीके का एक ट्रेंड बन के आ रहा है, नीचे में जिस तरीके से इसने होल्ड किया हुआ है, डेली क्लोजिंग, वीकली क्लोजिंग, सारी चीज़ें कंसिडर करते हुए ये कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि मार्केट यहाँ से टर्न लेगा। कुछ ऐसे लेवल्स हैं जिसके ब्रेक करने के बाद ही थोड़ा सा कॉमेक्स पे ये लग सकता है कि मार्केट जो है वो ऊपर की तरफ बढ़ सकता है। अदरवाइज़ कोई साइन कॉमेक्स पर ऐसे नहीं मिल रहे कि गोल्ड ऊपर की साइड में जाने लगेगा। यहाँ पर भी एक थोड़ा सा ज़्यादा मुझे इतना लग सकता है कि यहाँ से थोड़ी सी एक तेज़ी यहाँ तक की आ सकती है, फिर से वापस मार्केट नीचे गिर जाए। मतलब अगर ये वाला जो एक बैंड है four fifty one thousand four hundred something का जो भी हाई लगा हुआ है, ये ब्रेक करना गोल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। आ, तो इस तरीके का एक व्यू मेरा है। देखिए, मैं अपने व्यू शेयर कर रहा हूँ, हो सकता है कि आपको ये सही ना लगते हो, हो सकता है कि आपको भी यही सही लगता हो, पर जिस तरीके से इसने ये सपोर्ट ले रखा है, देखिए मार्क कोई भी कमोडिटी, कोई भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो, वो जब बार बार एक चीज़ को ब्रेक करने की कोशिश करता है, उसका मतलब ये नहीं है कि वो वहाँ से टर्न ले चुका है। टर्न एक अलग चीज़ है। आप इन दोनों चीज़ों में ना थोड़ा सा एक डिफरेंस है, वो आप समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, ये सपोर्ट मिल रहा था, एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ये एक सपोर्ट मिल रहा था, यहाँ से ये ऊपर तक गया, फिर वापस आया, ये सपोर्ट के आसपास मार्केट ने ट्रेड करना शुरू कर दिया, ये यहाँ से फिर वापस सपोर्ट ले गया। यहाँ आपके लिए वो टर्न कंफर्म नहीं होता, टर्न उससे कहीं और ज़्यादा ऊपर कंफर्म होगा। अगर ये ट्रेंड ऊपर की तरफ चलता चला जाता तो हमारे लिए ये एक बहुत अच्छा ट्रेड होता है। देखिए, किसी ट्रेंड को पकड़ने के लिए आपको उसके टर्न का वेट करना चाहिए। सपोर्ट मिला, ये पहला साइन है कि आप थोड़े से सेफ हो चुके हो। उसने ब्रेकआउट दिखा दिया, ये दूसरा साइन है। तीसरा साइन जो आपके सपोर्ट में सबसे ज़्यादा होगा वो होगा कि वो ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है। वो ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है, फिर कहाँ पर उसे एक ब्रेक मिलता है, कहाँ तक वो खींच के ले जाता है अपने प्राइसेस को, तो वो सारी चीज़ें देखी जाएँगी। गोल्ड में अभी अपसाइड रैली में कुछ ऐसा बहुत स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन नहीं आ रहे हैं। मार्केट ऊपर जाता है, वहाँ पर एक प्रेशर फील करता है, तो उसी वजह से ये यहाँ पर अभी रुका हुआ है। यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जा रहा है। देखते हैं आप मंडे की ओपनिंग कहाँ पर होती है। जो मेरा आइडिया है, एक फ्लैट ओपनिंग होगी, या फिर एक गैप डाउन ओपनिंग होगी। ये दोनों में से कोई एक चीज़ मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। मैं यहाँ की बात नहीं कर रहा MCX की नहीं, कॉमेक्स की बात कर रहा हूँ। MCX पे वही है USD INR, क्योंकि जिस तरीके से उसने बढ़त दिखाई है क्लोज होते होते, तो वो एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन थे कि जो इसे सपोर्ट दिला गए हैं। वहाँ पर अगर एक रैली बन बनती है तो इसमें एक सपोर्ट जो है वो और ज़्यादा तेज़ हो जाएगा, मार्केट और थोड़ा सा ऊपर आ सकता है। पर ऊपर सस्टेन करना बहुत ज़्यादा मुझे मुश्किल लग रहा है, वापस एक टर्न आएगा नीचे की साइड में, और फिर अगर ये वाले प्राइसेस ब्रेक हो जाएंगे तो बहुत ज़बरदस्त एक क्रैश आ सकता है। ठीक है दोस्तों, तो अभी जितना कंक्लूजन निकला उसे आ, मैं लेवल्स के त, में बात करता हूँ। 50,400 ये मेजर ब्रेकडाउन लेवल है, मेजर, ठीक है। ऊपर में 51,020, इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो थोड़ा सा ये रहेगा कि शायद मंडे को भी इस का नीचे में ब्रेक होना थोड़ा सा और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक भी कर दिया करो और शेयर कर दो और Market Report देखते रहो। धन्यवाद।